नमस्कार, मैं आपका अपना सुमित प्रताप सिंह। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इंडिया के number one agriculture property sale YouTube channel R S properties India पर। जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ हम प्रत्येक प्रकार की प्रॉपर्टी को खरीदने का और सेल कराने का काम बखूबी करते हैं। तो आपके पास संपूर्ण भारत में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉपर्टी है जिसे आप सेल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर पर सीधे आर एस प्रॉपर्टी से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉपर्टी को जल्द से जल्द सेल करा सकते हैं। हमारे पास संपूर्ण भारत की सबसे सस्ती ज़मीनें हैं जो कि किसी अन्य व्यक्ति के पास नहीं है। पूर्ण भारत में अगर आप सस्ती ज़मीन चाहते हैं तो अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी ज़मीनें हैं जो आपके हाथ से निकल सकती हैं। तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे बढ़ते हैं वीडियो में।
सामने आपको एक नहरी ज़मीन नज़र आ रही होगी। फाइनली आप पहले नहर को देख सकते हैं। ये सामने जो नहर दिख रही है, इस पर पर्याप्त पानी हमेशा बना रहता है। तो प्रॉपर्टी आज हमने जो अरेंज की है, वो बिल्कुल नहरी ज़मीन है और ये साइड से जो आप खेत देख रहे हैं, ये जो ज़मीनें हैं, वो बिकाऊ हैं। तो प्रॉपर्टी की बात कर लेते हैं सबसे पहले लोकेशन को लेकर। प्रॉपर्टी आपके मध्य प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट ग्वालियर से लगी हुई ये ज़मीनें हैं। ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में आती हैं ये ज़मीनें और जो कि तहसील स्तर शिवपुर से मात्र छः किलोमीटर की दूरी पर हैं। प्रॉपर्टी की बात करें तो यहाँ कुल तीन टुकड़े हैं जो कि पचास पचास बीघे में रहेंगे लगभग आपके। और देखा जाए तो ये लगभग पच्चीस पच्चीस एकड़ के तीन टुकड़े आपको यहाँ मिल जाते हैं, क्योंकि लगभग यहाँ दो बीघे का एकड़ कंप्लीट होता है। प्रॉपर्टी की बात करें तो देखिए रेट्स में थोड़ा सा अंतर रहेगा। जो ज़मीनें काले डामर रोड से हैं, उनके रेट्स जो हैं वो लगभग बारह लाख रुपए प्रति एकड़ और जिनके जो रोड से कनेक्टेड नहीं है मतलब अंदर चक रोड पर ज़मीनें हैं कच्चे रास्ते पर तो उनकी जो कीमत है वो आपकी आठ लाख रुपए प्रति एक एकड़ रहेगी। रोड की बात करें तो देखिए नॉर्मली आपका पंद्रह फीट का चक रोड और बीस फीट का काला डामर रोड में आपको मिल जाता है, जो कि पाँच किलोमीटर की डिस्टेंस पर जाकर आपके ग्वालियर से शिवपुर हाईवे से कनेक्ट हो जाता है। तो प्रॉपर्टी जो है वो आपकी रोड साइडेड भी है और चक रोड पर भी है। दोनों रोडों पर ज़मीन है, लेकिन रेट्स जो हैं वो थोड़े से अलग अलग रहेंगे। फसल की बात करें तो ज़मीन पर होने वाली जो मुख्य फसलें हैं वो है आपका धान, गेहूँ जैसी फसलें और आप गन्ना या जो भी कुछ आप करना चाहें, आलू, वो सब कर सकते हैं क्योंकि पानी पर्याप्त है। फ्रंट की बात करें तो देखिए सभी ज़मीनों पर अलग अलग अपना अपना फ्रंट रहेगा, जो कि काफ़ी रहेगा इस प्रॉपर्टी को लेकर और लाइट की प्रॉपर कनेक्टिविटी आपको यहाँ मिल ही जाती है। साथ ही साथ आपको मिल जाती है यहाँ पर वाटर लेवल पचास फीट के आसपास की, वो भी नहरी सुविधा के साथ। तार फेंसिंग इसकी आपको नज़र भी आ रही होगी ये पहले से हो रखी है प्रॉपर्टी पर। साथ ही साथ बात की जाए नियर बाई मार्केट की तो शिवपुर रहेगा छः किलोमीटर की कुल दूरी पर। आबादी की बात करें तो दो किलोमीटर की डिस्टेंस पर प्रॉपर आपको आबादी मिल जाती है। नियर बाई बस स्टैंड भी आपको मिल जाता है और आबादी जो है वो नॉर्मली आपकी दो किलोमीटर पर है। नियर बाई बस स्टैंड आपका छः किलोमीटर पर रहेगा शिवपुर में और रेलवेज़ की सुविधा भी आपको शिवपुर में ही मिल जाएगी। हिंदू आबादी प्रतिशत को देखा जाए तो 90 परसेंट आबादी जो है वो हिंदू रहेगी, जिसमें राजपूत, यादव, ब्राह्मण, पाल और मीणा जैसे लोग यहाँ पर निवास करते हैं। प्रॉपर्टी का देखिए लोकेशन भी बहुत बढ़िया है, लेकिन कंपनी कुछ रूल्स रहेंगे। साइट विजिट के अपने चार्जेस रहते हैं यहाँ पर वन डे के, जो कि आपके फाइव थाउजेंड के रहेंगे, पाँच हज़ार रुपये के, जो कि कंपनी के अपने चार्जेस हैं। और इस चार्जेस में आपको यहाँ पाँच से ज़्यादा ज़मीनें दिखाई जाएंगी। हो सकता है कि दस से पंद्रह भी ज़मीनें आपको एक ही दिन में दिखाई जाएँ। आपका जो चार्जेस हैं वो एक दिन का विजिट चार्जेस रहता है, जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा उस एरिया की ज़मीनें दिखाई जाती हैं। जो ज़मीन आप पसंद करेंगे वो आपके लिए फ़ाइनल कराई जाएगी। तो ज़मीनें बहुत सारी हैं, काफ़ी अच्छी लोकेशन वाली ज़मीनें हैं आपको ये काफ़ी कम कीमत पर भी नॉर्मली मिल रही हैं। ग्वालियर जैसी लोकेशन पर जो कि शिवपुर से मात्र छः किलोमीटर के डिस्टेंस पर हैं, तो इससे बेटर ज़मीनें इतने कम रेट्स में नॉर्मली आसानी से भी नहीं मिलती हैं। सुविधाएं बहुत बढ़िया हैं। नहरी ज़मीनों जो आपको लगभग देखा जाए तो आठ लाख रुपए प्रति एकड़ में मिल रही हैं। चकरोड़ वाली ज़मीनें तो आप वो भी देख सकते हैं कि काफ़ी कम कीमत पर आपको इतनी बेटर लोकेशन वाली ज़मीनें मिल रही हैं, जहां पर पानी की तो कोई कमी बिल्कुल भी है ही नहीं। तो आज का वीडियो देखिए काफ़ी अलग है, काफ़ी अच्छी लोकेशन वाला है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्द मुलाकात होगी आपसे एक और नई वीडियो में। काफ़ी सारी लोकेशंस वाली ज़मीनें हैं जो आपको यहाँ प्रोवाइड कराई गई हैं। साथ ही साथ बताना चाहेंगे, देखिए जो भी ज़मीन आपको दिखाई जाएगी, जो आप ज़मीन पसंद करेंगे उसके डॉक्यूमेंट्स आपको दिए जाते हैं, उसके बाद आप उसको अपने स्तर से वेरीफाई करा सकते हैं। साथ ही साथ ज़मीनों पर जो कब्ज़ा है वो रजिस्ट्री से पहले आपको दिया जाएगा। तो प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है, काफ़ी अच्छी लोकेशन वाली है। तो जो भी व्यक्ति कांटेक्ट करना चाहें इस प्रॉपर्टी को परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर पर सीधे R.S.PROPERTIES से बात कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। राधे कृष्णा।